लाखों रुपए खर्च कर बनाई जा रही सीमेंट सड़क गुणवत्ता के चलते विकास कार्य का मखौल उड़ाती दिख रही है। हैरानी की बात तो यह है कि रिंग रोड का काम पूरे होने के पहले ही क्रैक होने से उसे तोड़ने की नौबत आई है। दाबा चौक से करीब 400 मीटर की पक्की दो लाइन सीमेंट सड़क कुछ ही साल पहले बनी, लेकिन सड़क क्रैक हुई। निर्माण विभाग की जानकारी के अनुसार यह 400 मीटर की सड़क ट्रायल बेस पर बनाई गई थी, लेकिन साल भर में ही क्रैक हुई। पक्की सड़क होने के बावजूद उसे तोड़ा जा रहा है। एक साइड की ओर नए सीमेंट रोड का निर्माण चल रहा है। बताया गया कि नई सड़क ऊंची हो गई है, उसी के बराबर में उसे लाने के लिए तोड़ा जा रहा है। अब 400 मीटर सड़क पर दोबारा बनाने की नौबत आई है। Saket infra project limited company अब काम करेगी। बताया गया कि जो 400 मीटर की सड़क बनी थी उस पर करीबन 30-40 रुपए खर्च किए गए थे। सड़क क्रैक होने से पैसा पानी में गए और दोबारा सड़क बनाने में उतना ही खर्चा आएगा। सरकार का हो रहा खर्चा, इसे जिम्मेदार कौन है, यह प्रश्न आम नागरिकों ने किया। वाडी से सौरभ पाटिल, INBCN news, nagpur.